दियरे स्टुटेंट, में इनकी आनलाइन क्लास में आज की इस क्लास में आप अध्यान करेंगे क्लास फिफ्ट हिंदी वियाकरण के अंतरगत लिंग अर्थाद जेंडर का आपका छेट्वाँ चेप्टर है लिंग जेंडर को पढ़ने से पहले सरपतम आप ध्यान रखिए कि लिंग किसे कहते हैं अर्थाद इसकी पहचान क्या है लिंग किसे कहते हैं तो देखें सब्द की जिस रूफ से यह पता चले कि वह पुरुस जादिका है या इस्त्री जादिका इसका जब पता चलता है तो उसे लिंग कहते हैं अर्थात सब्द के जिस माध्यम से उसके इस्त्री या पूरुष जाद की होने का बोध होता है उसे लिंग काते हैं अब उसके बाद लिंग के कितने भेद होते हैं तो देखे संस्कित में लिंग के तीन भेद होते हैं किन्तु हिंदी में लिंग के दो ही भेद होते हैं संस्क दो ही लिंग के भेज़ पढ़ने होते हैं, पहला पुलिंग, दोस्तरा इस्ट्रिलिंग, तो पुलिंग किसे कहते हैं, सब्द की जिस रूप से उसकी पुरुष जाद की होने का बोध होता है, उसे पुलिंग कहते हैं, जैसे पिता, जैसे लड़का, जैसे बालक, जैसे मुर जिनको आप व्यक्त कर सकते हैं अब बात करते हैं इस्त्री लिंक किसे करते हैं तो देखे सब्द की जिस रूफ से उसके इस्त्री जात्की होने का बोध होता है उसे इस्त्री लिंक करते हैं जैसे मुर्गी जैसे लड़की जैसे बंदरिया जैसे इत्याद बहुत सारे ऐसे स तब आप समझ सकते हैं आप इसे लिखकर वियक्टिवी कर सकते हैं और आगे बात करते हैं पूलिंग तथा इससे लिंग की पहचान कैसे की जाए इसके लिए आप ध्यान रखिए परवतों की नाम सदैव पूलिंग होते हैं ठीक है दिनों और महिनों के नाम सदैव पूलिंग होते हैं किन्तों इन में कुछ अपवाद है अपवाद क्या है अपवाद का मतलब की वह जिसे इस्त्री और पूरुष दोनों में ही मान लिया जाता है तो इस प्रकार से वो अपवाद होता है यानि उसका कोई निश्चित नहीं होता इस प्रकार से दिनों और महिनों के नाम सदैव क्या होते हैं पूलिंग होते हैं जिसमें मई और जन्वरी को छोड़ कर यह आपको ध्यान लख रहे हैं मई और जन्वरी अपवाद हैं तो इसलिए इन महिनों को छोड़ देना है आपको बिच्छों के नाम भी पौधा होता है, वो अपवाद है, ठीक है, देशों के नाम, देशों के नाम भी पुलिंग होते हैं, ठीक, लेकिन इसमें स्री लंका को छोड़का, स्री लंका क्या है, अपवाद है, सागरों के नाम, जैसे सागरों के नाम, सागर भी पुलिंग होते हैं, जितने भी सागरों यह सभी क्या है यह सभी पुलिंग के अंतर गताते हैं ग्रहों के नाम सूर्चन्रमा प्रित्वी अपवाद है इसको आपको ध्यान रखना है जो ग्रहों के नाम है ग्रह भी पुलिंग है किन्तो इनमें प्रित्वी अपवाद है महाधिपो के नाम एसीया फ्रीका इस परकार से इसे बहुत सारे हैं जो पुलिंग के अंतर गताते हैं जैसे फूलों के नाम होता है किन्तु चमेली इसमें अपवार है इसे डर्ब्दों के नाम हैं घी, दूद, तेल, इग्यत परकार से हैं रकनों के नाम हैं, ये सभी पन्नापोर, खराज, हीराज, जवाराज, सोना, चांदी, ये सभी पुलिंग के इंतर गताते हैं, वर्ड माला की जो अक्षर होते हैं, काखा, गागा, इत्याज जो होते हैं, ये भी पुलिंग के इंतर गताते हैं, और देखे, इस्त्री लिंग क जितनी भी तित्य होती है ये सारी तित्या इस्ट्रिलिंग होती है भाषा और गोलिया जितनी भी भाषाएं और गोलिया होती है ये सभी इस्ट्रिलिंग के अंतरगत आती है पुस्तकों के नाम जितनी भी पुस्तकों के नाम होती है ये भी इस्ट्रीलिंग होती है जीलों के नाम संसाज की जितनी भी जीले होती है ये सब भी इस्ट्रीलिंग के अंतरगत ही आती है इसी प्रकार लिपियों के नाम ये भी इस्ट्रीलिंग के अंतरगत आएगा छोटी वस्तू के नाम ये भी इस्ट्रीलिंग के अंतरगत आए इस रिखार से आप आसानी से is Marilyn行 और फूलिंग की पपहसां कर सकते हैं और आई ये आफ बात करते हैं फूलिंग से is tilling बनाने की तरीके या is tilling से फूलिंग में कैसे पज़वर्टित किया जाता है फूलिंग से is tilling में सब दों को कैसे convert किया जा सकता है परव्यती किया जा सकता है जैसे बात करते हैं तो जैसे पहला तरीका है आलगाकर तो आलगाकर इसमें आप देखेंगे आलगाकर जैसे चात्र है चात्र में आलगाते हैं तो चात्रा हो जाता है यहां आप देखते हैं चात्र पुलिंग है और आलगाने से इस्टिलिंग में पर्विर्थित हो जाता है इन लगा कर छे लुभार है कुमार है तो इन लगाने से क्या हो जाएगा लुहारी ठीके कुमार है कुमारी तो इस पकार से आप देखेंगे इन सब्दों में इन लगाकर भी पुलिंग से इस्ट्री लिंग बनाया जा सकता है जैसे इ लगाकर ठीके इ लगाकर आप देखेंगे यहां भी पुलिंग से इस्ट्रिलिंग बनाया जा सकता है जैसे लड़का सब्द था इसमें इ लगा दिये तो क्या हो गया लड़की हो गया तो यह इस्ट्रिलिंग में तो यह इस्ट्रिलिंग में परविर्टित हो गया तो इस वकार से इ लगा कर pulling से stealing में उसी पर्विर्टि किया सकता है जैसे knee लगाकर pulling है shade सब्द है अब इसमें आप knee लगाएंगे तो क्या हो जाएगा knee लगाने पर हो जाएगा shade knee ठीक है जैसे more तो more में नी लगाएंगे तो more नी chore chore में नी लगाएंगे तो चोड़नी इत्याद यह से बहुत सारे सब्द बन जाएंगे अगला है आइन लगाकर आइन लगाकर पुलिंग से इस्टीलिंग में कैसे परव्यतित किया जा सकता है जैसे सब्द है आपका पंडित ठीक है पंडित सब्द में जब आइन लगाएंगे तो क्या हो जाएगा पंदिताईन या और भी उतारNews ठाकुर का आइन लगाएए इस पुराइन लगाकर भी पुछिए इस्तिलिंग कर सकते हैं वाणों को वती तथा मानों को मती इस प्रकार में पंद्लिंग में इस्तिलिंग बनाये जा सकता है जैसे वान में देखे, vita में है भगवान, तो भगवान को वति में बनाना है, तो क्या हो जाएगा? भगवती छीके, अब मान को मति में चिंज करना है, परवर्थित करना है, यह यहीं पुलींग से इसको इस्ट्रिस्टिलिंग में बदलना है, तो स्रीमान स्रीमान यहाँ पुलिंग था और जब इस्ट्री लिंग परिवतित करेंगे तो हो जाएगा स्रीमती ठीक है तो इस पकार से पुलिंग से इस्ट्री लिंग में बनाने के और भी बहुत सारे तरीके हैं जैसे एका जोड़कर, पाठक है, पाठिका, गायक है, गायका, तो आपको ध्यान रखना है कि एका जोड़कर भी आप चाहें, तो इस्ट्री लिंग से पुलिंग, पुलिंग से इस्ट्री लिंग बना सकते हैं, जैसे आनी जोड़कर, जेट है, जेठानी, देवर है, देवर आनी ऐसे सब्दों में आनी जोड़कर भी पुलिंग से स्ट्रिलिंग उसे बनाया जा सकता है लेकिन आपको ध्यान रख्राए हैं कुछ सब्द आईसे भी हैं जो पुलिंग से स्ट्रिलिंग बनाते समय हमेशा उसके अप उपोचित हो जाते हैं उल्टे रूब में हो जाते हैं नर का नर पुलिंग है तो नर का स्ट्रिलिंग क्या होगा मादा होगा माता स्ट्रिलिंग है तो माता का पुलिंग क्या होगा पीता होगा तो इन सब्दों में आप देखते हैं कि इनको इस्ट्री लिंग से पुलिंग में बनाते समय या पुलिंग से इस्ट्री लिंग में परिवर्थित करते समय ये सब्द क्या हो जाते हैं ये हमेशा अपोजिट हो जाते हैं विप्रेश सब्दों की तरह हो जाते हैं और कुछ सब्द ऐसे भी होते हैं जो हमेशा पु अब क्या बोलते हैं नर कोवा मादा कोवा यानि नर लगाने से उसके पूरुस होने का बहुत होगा और मादा लगाने से उसके इससे होने का बहुत होगा जैसे छिपकली है तो आप बोलते हैं नर छिपकली मादा छिपकली जैसे चीता है तो आप बोलते हैं नर चीता मादा जैसे तितली है तो तितली पुलिंग के लिए आप क्या बोलेंगे नर तितली और इस्री लिंग के लिए मादा तितली जैसे चिडिया है तो नर चिडिया मादा चिडिया तो इस प्रकार से ऐसे बहुत सारे सब्द होते हैं जो हमेशा इस्री लिंग और पुलिंग में होते है उनके सामने नर और मादा लगाकर उन्हें प्रदर्शित किया जाता है तो इस प्रकार से बच्चों आज लिंग जिंडर के अंतरगत आपने किस प्रकार से पुलिंग से इस्ट्री लिंग में परिवेतित किया जाता है इस्ट्री लिंग किसे काते हैं वो लिंग किसे काते हैं लिंग के कितने भेज होते हैं और लिंग किसे काते हैं इस तकार आपने आज की इस वीडियो में इन सरी का अध्यान किया तो आज के लिए बस इतना ही थैंक्यू सोमार